Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं यूपी लेखपाल भर्ती 2021 के बारे में। यूपी में लेखपाल के पदों पर ये भर्ती आने वाली है और इसका विज्ञापन क्या जारी हो चुका है, क्या इसकी योग्यता रहने वाली है, ट्रिपल सी चाहिए या नहीं चाहिए, कुल मिलाकर 8000 प्लस पदों पर यह भर्ती आने वाली है, जिसका नोटिफिकेशन के बारे में सारी के सारी बातों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। क्या कोई नई अधिसूचना आई है और क्या क्या रहने वाला है, सभी बातों के बारे में इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप भी यूपी लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, यूपी पुलिस एसआई की तैयारी कर रहे हैं, एएसआई की तैयारी कर रहे हैं या फिर यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि यूपी के सभी एग्जाम्स के लिए इस चैनल को बनाया गया है। दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगर आपका किसी भी प्रकार का किसी भी एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चन है कि वो एग्ज़ाम कब होगा, ये वाला एग्ज़ाम कब होगा, इसमें सिलेबस क्या रहेगा, इसके अंदर क्या रहेगा, सारी के सारे जो भी क्वेश्चंस आपके हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। Within five to ten minutes आपके कमेंट का आंसर दे दिया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, समय न गवाते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, पहुंचते अपने पेज पर। दोस्तों, सबसे पहले तो हम स्टार्ट करते हैं UP Lekhpal रिक्रूटमेंट 2021 7882 पोस्ट पर UP triple S C Lekhpal online application form. अब बात करते हैं, ये आप यहाँ पर लोगो भी देख सकते हैं, UP Lekhpal रिक्रूटमेंट 2021 के लिए है। और बड़ी खबर यहाँ पर आप देख सकते हैं, लेटेस्ट अपडेट आई है, अच्छी खबर है। यूपी अप्रैल तक राजस्व विभाग में, ये अप्रैल तक का बोला गया था, लेकिन ये अपडेट हो चुका है अप्रैल के बाद। ये मान लीजिए अप्रैल के लास्ट में बोला गया था यूपी ट्रिपल एस सी अप्रैल तक राजस्व विभाग में सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी करने वाला है। इसकी भर्ती परीक्षा तीन माह में करा दी जाएगी और भर्ती परीक्षा को छः महीने में पूरा किया जाएगा। इसलिए आप तैयार रहें, अपनी तैयारी को पूरी रखें। मतलब कहने का मतलब यह है कि ये आपकी जो वैकेंसी थी वो अप्रैल मंथ में आनी थी, लेकिन ये कोरोना की वजह से ये वैकेंसी नहीं आई। अब आपको पता है सत्रह मई तक तो लॉकडाउन लगा ही है, तो ये तो वैकेंसी अब कब आने वाली है उसके बारे में भी आपको बताने वाला हूँ। तो ये वैकेंसी अब आप मान लीजिए मई चल रहा है, तो मई हाँ अभी चल रहा है, तो ये वैकेंसी अब आने वाली है जून के फर्स्ट वीक के लगभग। जून मतलब एक जून से 10-12 जून तक आपको ये वैकेंसी साइट पर देखने को मिल सकती है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये वैकेंसी आपको मिल जाएगी, क्योंकि अप्रैल में वैकेंसी आने वाली थी, ये वैकेंसी अब थोड़ा सा डिले हो गई है, लगभग लगभग डेढ़ महीने ये वैकेंसी डिले हो चुकी है। तो ये वैकेंसी अब आपकी जून मंथ में आने वाली है। जून में आएगी तो जून के बाद जुलाई, अगस्त और सितंबर, अक्टूबर में इसके पेपर होने वाला है। अक्टूबर क्योंकि तीन महीने का टाइम दिया गया है, फिर उसके बाद दो तीन महीने बाद इसका मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, कट ऑफ वगैरह जो आएगी, उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग भी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के स्टार्टिंग में आपको ज्वाइनिंग मिलने की पूरी पूरी संभावना है। एक तरीके से 99 परसेंट आपको 2020 में इसकी ज्वाइनिंग मिलने की संभावना है फ्रेंड्स। तो कुल मिलाकर सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर आने वाली है। इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। Organisation Uttar Pradesh subordinate service selection commission, UP triple S C, UP Lekhpal के पदों पर भर्ती है सात हज़ार आठ सौ बयासी पद, लेकिन ये आठ हज़ार के करीब ही जाएगी। सिलेक्शन प्रोसेस रिटन एग्जामिनेशन है, सिर्फ आपको एक एग्जाम क्वालिफाई करना है, आपकी नौकरी पक्की। एग्जाम डेट अनाउंस लेटर हो जाएगा। एप्लीकेशन के बारे में भी आपको स्टार्टेड मतलब तुरंत ही जल्द से जल्द बता दिया जाएगा। जिसके अंदर सीनियर असिस्टेंट के तिरपन पद है, जूनियर असिस्टेंट के 104 पद हैं, लेखपाल के लिए सात हज़ार आठ सौ बयासी पद। तो कुल मिलाकर अगर हम बोलें तो आठ हज़ार प्लस पदों पर ये भर्ती जाने वाली है। एज लिमिट अठारह से मिनिमम एज अठारह होनी चाहिए, मैक्सिमम एज लगभग चालीस वर्ष तक के उम्मीदवार इसमें फॉर्म भर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन भी इसके अंदर देखने को मिलता है। इसके लिए जो पे स्केल है बावन सौ रुपये, इसकी बेसिक सैलरी बीस हज़ार दो सौ है, ग्रेड पे दो हज़ार रुपये इसके अंदर रखा गया है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की बात करें तो इसके अंदर देखिए interested candidate should have passed twelfth class और any equivalent exam with triple C course, यानी कि आपके पास ट्रिपल सी कोर्स हो या फिर आप ट्वेल्थ पास हैं तो आप इसमें अपना आ, ये आपके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगी है। इंटरमीडिएट आपको पास होना चाहिए या फिर आपके पास इसके इक्विवेलेंट एग्जाम पास हो ट्रिपल सी के साथ। तो अब मैं ये भी बोलना चाहूँगा जिन स्टूडेंट ने ट्रिपल सी नहीं किया है वो ट्रिपल सी जरूर कर लें। एप्लीकेशन की फ़ीस के बारे में बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए तीन सौ पंद्रह रुपये फ़ीस रखी गई है। एप्लीकेशन फ़ी तीन सौ रुपये है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म अगर आप भरते हैं। कंप्लीट डिटेल बात करते हैं तो इसमें S C S T category के लिए एक सौ पैंसठ रुपये फ़ीस है, जबकि पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए नो एप्लीकेशन फ़ीस, कोई भी फ़ीस इसके अंदर आपको नहीं भरनी है। स्टेप अप्लाई ऑनलाइन आपको कैसे करना है, विजिट द ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, यूपी ट्रिपल एस सी की पे लिंक दे रखा होगा, एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा, रजिस्ट्रेशन करना है, fill all the required details करनी है, मतलब पूरी की पूरी डिटेल भरनी है, क्लिक ऑन फाइनल सबमिशन और टेक आपको प्रिंट आउट भी रखना है, अंतिम समय तक आपको प्रिंट आउट इसका ज़रूर रखना है। देखिए यहाँ पर अप्रैल के अप्रैल तक आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा ये बोला गया था, लेकिन लॉकडाउन कोरोना की वजह से ये नहीं हो पाया, लेकिन अब ये हो जाएगा जल्द ही जून के महीने में। लास्ट एप्लीकेशन क्या है और जून ही इसकी लास्ट डेट भी रह सकती है, थर्टी जून के करीब। एप्लीकेशन फ़ीस के लिए भी आपको जून का ही अंतिम तौर तक आपको आप इसमें भर सकते हैं। और जो रिटन एग्जामिनेशन होता है, selection process will be totally based on written examination. The written examination may be hundred marks expected, यानी कि सौ मार्क्स का आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा। तो ये मैंने आपको कंप्लीट डिटेल बता दी है दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye, love you to all.